क्या भोजपरी की ते बियूटिफुल अधकार्Gs अक्षरा शेंग दे रहे हैं खिषारी लाल यादव का साथ जी हाँ आज हम बात करें भोजपरी की डिप़ाने चुराने का और अरव का और這些 बार इनकी रिकॉर्डिंग जिसमें रितियस पांडे खेसारी के ऊपर आरोप लगा रहे हैं तो वहीं दूसरी और खेसारी लालिया रितियस पांडे पर वैसे देखा जाए तो इन दिनों यूटुब के हर भोजपुरी चैनल पर एक ही वीडियो वैरल हो रहा है और वो है कि किसने किसका गाना चोहरी किया है तो चलिए आज हम बात करते भोजपुरी की बीटिफुल अधाकारा अक्षरा सिंग जी के बारे में जानते हैं वह दे रहे हैं किसका साथ और कर रहे हैं किसके पक्षमे बात तो जानने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइ के बारे में वैसे तो हर कोई इस सच को सामने लाने के लिए वीडियो कर रहे हैं वाइरल आप सभी इस से रिलेटेड बहुत से वीडियो देखी चुके होंगे लेकिन सच क्या है अभी तक किसी ने खुलासा नहीं किया है और नहीं इसकी कोई ऑफिसियल खबरे सामने आई है वैसे तो इस गाने के लिए हर कोई अपनी अपनी बाते बना रहे हैं लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि इस मैटर को लेकर भोजपिर इंड़स्ट्री की ब्यूटीफुल अधाकारा अक्षरा सिंग ने क्या कहा है आपको बता दे कि गोरित और चुन्डरी टू जिसे रि घुराना चोरी करके गाना बिल्कुल नाइनसाफी है तो पहचंत ने के लिजख गाना हिए मोदा है है और अपने काफी किमति TIME भी देते हैं साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि एक सिंगर के लिए उसका गाना ही सब कुछ होता है हलांकि इस बात को अक्षराइ सिंगर कई गाने में आइटम डांस भी करते नजर आते हैं वे उनके हर गाने को बहुत पसंद करते हैं और इनके गाने की तारिफ भी करते नजर आती हैं वे कहती हैं कि इनकी आवाज में मानो जादू सा है और हर कोई इनके गाने का दिवाना हो जाता है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि तो आप बताईए तो दोनों के वीडियो यूटूब पर खूब धमाल मचाते नजर आ रही है और भोजपुरी फैंस इसे बहुत पसंद भी कर रहे हैं तो आप बताईए कि आप किनका साथ दे रहे हैं रितेज पांडे की गोरीत और चुन्री रू का या किसारी लालियादव का लहांगा लखना हुआ का तो हमें कमेंट श्रक्षन में कमेंट करके जरूर बताएं भोजपुरी की चटपटी और मसालेदार ख़वरों के लिए सब्सक्राइब करें भोजपुरी गॉसिप्स